चिल्लाओ नहीं सुन रही हूँ। ये कहानी नहीं है। देखा जाए तो ये एक ऐसी घटना है जो हम लोगों के आसपास रोज घटती है। माँ मैं ठीक हूँ, क्यों चिंता करती हो? तुम अपनी तबीयत का ध्यान रखो, सब ठीक होगा। मिन्नी को बोलो ध्यान देकर पढ़ाई करे, मेडिकल निकालना आसान नहीं है।
पता नहीं क्यों मैं तेरी शादी की जिद में रही। पढ़ने में कितनी होशियार थी तू, अब बस ससुराल वालों के ताने झेल रही है।
कामया की शादी गरीबी में हुई थी, पति बीमार थे, सोचा दो दो बेटियों का भार कैसे झेलेंगे, लड़का अच्छा मिल रहा है, बड़ी की शादी कर देते हैं। लेकिन नहीं माँ, ऐसा नहीं है, सब ठीक है, तू पापा का ख्याल रख। हाँ, रखती हूँ फोन। बेटी ससुराल की परेशानी कभी मायके में नहीं बताती, सोचती है क्यों खामखा मायके वालों को परेशान किया जाए। पढ़ने दिखने और घर के काम में नंबर वन कामया को देखकर लोगों को लगता था कि ये लड़की घर वालों का भाग्य और गरीबी बदल कर रख देगी, लेकिन शादी के बाद कामया का हाल बहुत बुरा हो जाता है।
क्या है, हैं? तुम्हारी शक्ल देख लो तो सारा दिन खराब जाता है।
अरे कामया, कोई गुण नहीं है तुझमें, पता नहीं किस नक्षत्र में शादी होगी मेरे बेटे की तुझसे। सात साल में एक सुख नहीं मिला तुझसे।
क्या है माँ, क्यों चिल्ला रहे हो? सुबह का टाइम क्यों खराब कर रही हो? ए कामया, जल्दी से टिफिन पैक कर दे।
कामया ने आज नई साड़ी पहनी थी, पति के लिए व्रत रखा था, लेकिन न सास का ध्यान था न पति का। वो चुपचाप काम में लग जाती है, पति को टिफिन देती है। पति ऑफिस के लिए निकल रहा था कि वो सर पर पल्ला रखकर पति के पैर छूती है।
क्या हो गया आज?
माँ से फोन पर बतिया रही थी, जाना होगा मायके, तभी मक्खन लगा रही है। पति माँ और बीवी की बात पर ध्यान नहीं देता और ऑफिस के लिए निकल जाता है। ऑफिस में,
अरे यार सुरेश, मैं आज जल्दी घर जाऊंगा क्योंकि आज मेरी मैडम साहिबा ने व्रत रखा है करवा चौथ का। अब ज्यादा देर उसे भूखा तो नहीं रख सकते हैं, तो जरा रात देर तक रुक जाना।
सुरेश को तब समझ में आता है कि क्यों कामया ने उसके पैर छुए।
जी सर, मैं रुक जाऊंगा, नो इश्यू।
कामया रात तक पति का इंतजार करती है, लेकिन वो नहीं आता। वो भूखी प्यासी सो जाती है। जब पति घर आता है,
कामया, कामया।
कामया सुबह से भूखी प्यासी, शरीर में जान ही नहीं रहती कि वो कुछ कर सके। चाहते हुए भी हाथ पांव साथ नहीं दे रहे थे। वो उठ ही नहीं पाती अपनी जगह से। सो रही है महारानी घोड़े बेचकर, तो क्यों लेट हो गया आज?
अरे वो बॉस को जल्दी घर जाना था इसलिए। माँ तू ही खाना लगा दे, इसको तो चिंता ही नहीं है कि पति भूखा होगा।
सुरेश के दिमाग से कामया का व्रत बिल्कुल उतर चुका था। कामया की जिंदगी ऐसी ही चल रही थी। घर, सास, पति, बच्चा, वो सबके लिए थी, लेकिन उसके लिए। कब से चिल्ला रही हूँ कामया, कहाँ है खाना, बनाया कि नहीं?
क्या माँ तुम भी अपना ख्याल नहीं रखती हो? कामया मेरा सामान पैक कर देना, मैं दो चार दिन के लिए दोस्तों के साथ जा रहा हूँ।
लेकिन मेरी माँ काफ़ी बीमार है। मैं आपसे बात करने ही वाली थी कि मुझे घर जाना होगा कुछ दिनों के लिए। आप छोड़ आते तो। पति को तो कामया की बात सुनाई नहीं दे रही थी, वो तो अपनी मस्ती में ही मस्त था कि सास बोल पड़ती है।
अरे सारा दिन मेरा बेटा बैल की तरह काम करता है और तू आराम से चार वक्त का खाना खा रही है। आज दो दिन के लिए कहीं जाने को बोल रहा है तो तुझे बड़ी जल्दी मिर्ची लग गई।
नहीं नहीं माँ जी, मैं तो सिर्फ बोल रही हूँ कि माँ बीमार है।
माँ बीमार है तो क्या हो गया? माँ ने तुझे कितनी बार कहा है कि अपना ख्याल रखा करो। कामया, जब तक मैं वापस नहीं आ जाता तुम माँ के साथ ही सोना। देखना मेरी माँ को किसी भी चीज की कमी ना हो, समझी?
सुनिए ना, मेरी माँ।
अरे फिर शुरू हो गई तुम। क्या बोला मेरा बेटा? जा उसके कपड़े पैक कर दे। सुना ही नहीं देता क्या?
कामया को पति से बात करनी होती है, लेकिन पति का दिमाग उस वक्त कामया की बातों पर नहीं होता। कुछ दिनों के बाद। माँ अपना ख्याल रखा कर, मैं नहीं आ पाई। वैसे अब क्या हाल है?
बेटा तेरी बहन की शादी के लिए रिश्ते देख रहे हैं, लेकिन इतना दहेज मांग रहे हैं कि क्या बोले।
पर माँ वो तो मेडिकल की तैयारी कर रही है ना, उसे तो अगले साल तक अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। उसकी शादी की जल्दी क्यों कर रही है? तभी माँ के हाथ से बहन फोन छीन लेती है। देखो ना दीदी, मैं माँ को कब से समझा रही हूँ, लेकिन माँ है कि नहीं नहीं नहीं, तू शादी तभी करेगी जब कुछ बन जाएगी। माँ को बोल तेरी पढ़ाई के लिए जो भी खर्चा होगा वो देख लेंगे, मैं इनसे बात करूंगी।
हाँ हाँ, यहाँ तो नोटों का पेड़ लग रखा है ना।
छोटी, मैं बाद में फोन करती हूँ। हाँ। कामया फोन रख देती है, लेकिन सास की बड़बड़ चालू ही रहती है। तभी कामया का पति आ जाता है।
क्या बात है काव्या, क्या कह रही है माँ? हाँ, कह रही के पैसे बांट रही हो तुम, जानती हो ना पैसे पेड़ पर नहीं उगते।
मैं किसी से कोई पैसा नहीं ले रही हूँ। माँ तो बस मेरी बात सुनकर बवाल करने लग गई। हाय रे, जो बहू कुछ कहती नहीं थी उसके मुंह से इतनी बड़ी बात सास और पति के सामने। <laughs> तो उनका गुस्सा सातवें आसमान पर जाना तो जायज था।
बोली ये बोली, वाह, अब तो इसकी भी जबान चलने लगी है।
देखो कामया, अच्छा होगा कि तुम अपने घर चली जाओ, तुम्हारे जैसी लड़की के साथ मैं नहीं रह सकता जो मेरे घर का सारा पैसा अपने मायके में देने का सोच रही हो। और हाँ, बेटा भी लेके जाना, जाओ जाओ जाओ, निकलो।
कल तक निकल जाना, समझी? मैं अपने बेटे के लिए दूसरी अच्छी लड़की ढूंढ लूंगी।
कामया घबरा जाती है, ये क्या हो गया? नहीं नहीं, ऐसा मत बोलिए, मैं तो सिर्फ ये बोल रही थी कि। लेकिन सास उसकी एक नहीं सुनती। बोलिए ना माँ, जैसे कि आप गुस्से में बोल रहे थे, प्लीज घर नहीं भेजो, मम्मी पापा दुखी हो जाएंगे। लेकिन पति ने जैसे एक बार फिर उसकी बात नहीं सुनी। अगली सुबह।
कामया, ए कामया, चाय लेकर आओ। कहाँ हो कामया?
ये ले चाय बेटा। क्या कामया कामया चिल्ला रहा है। गई वो सारे अपने गहने लेकर भाग गई मायके।
मायके? लेकिन क्यों?
अरे याद नहीं तुझे? तूने ही तो रात को कहा था निकलने के लिए। वैसे ना सही किया तूने। मैं तो बहुत पहले से उस भिखारी घर की लड़की को पसंद नहीं करती थी। खैर खाने में क्या खाएगा? जब तक तेरी दूसरी बीवी नहीं आ जाती मैं ही घर संभालूंगी।
पति कुछ सोचता है, फिर काम पर चला जाता है। वो घर आता है तो सामने माँ दिखती है, ना कामया ना बच्चा, जिस पर आज तक उसने कभी ध्यान ही नहीं दिया था। आज उन लोगों का ना होना उसे काफी खल रहा था। खाना पीना खाकर पति अकेले कमरे में चला जाता है तो सामने उसे कामया की फोटो दिखती है, शादी की फोटो। वो देख ही रहा था कि माँ आ जाती है।
अरे क्या है, फेंक इसे। नई बहू ला रही हूँ ना मैं तेरे लिए।
पर माँ मेरी उम्र तो देख कैसे, और अब बच्चा है मेरा, उसकी जिम्मेदारी।
अरे बच्चे तो और हो जाएंगे, कैसी बात कर रहा है तू। ये देख, गांव की मौसी है ना, उनकी दूर की रिश्तेदार की बेटी है, इक्कीस की पूरी हो गई है। गोरी तो देख कितनी है। शादी के लिए हाँ कर दिए इन लोगों ने। और तो और दहेज इतना देंगे कि इसी शहर में तुझे दो और मकान बनवा दूंगी। <laughs>
बेटा लड़की की फोटो देखता है।
नहीं माँ, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही है, ये कितनी बच्ची सी लग रही है। माँ मैं काम्या को नहीं छोड़ सकता।
लेकिन माँ नहीं मानती। रोना धोना, बीमारी का बहाना, माँ के आगे बेटे की एक नहीं चलती और वो शादी के लिए मान जाता है। उधर कामया की बहन डॉक्टर बन जाती है, वो अच्छा कमाने लगती है और कामया का बच्चा भी पढ़ाई में अव्वल आता है। पूरे शहर में सबसे अच्छे नंबर लाने पर स्कूल से कामया और उसके पति के पास फोन आता है और वो दोनों को ही स्कूल बुलाते हैं।
किसका फोन था?
माँ रोहन के स्कूल से फोन आया है, अव्वल आया है मेरा बेटा पूरे शहर में, मुझे बुलाया है स्कूल वालों ने।
तू कहीं नहीं जाएगा, तेरी शादी है दो दिन में।
बेटा शांत हो जाता है लेकिन उसका मन नहीं मानता। पर क्या करता, माँ से प्यार भी इतना था कि उनकी बात टाल भी नहीं सकता था। रात होती है, सब सो रहे होते हैं कि अचानक माँ की तबीयत खराब हो जाती है।
बेटा बेटा मुझसे सांस नहीं लिया जा रहा, प्लीज डॉक्टर को बुला जल्दी से।
किसी तरह माँ को डॉक्टर के पास ले जाती हैं।
इनकी बीमारी का इलाज तो सिर्फ डॉक्टर रीना ही कर सकती हैं। ये रहा उनका एड्रेस, आप उन्हें दिखाइए अपनी माँ को।
बेटा माँ को लेकर डॉक्टर के घर जाता है। जैसे ही बेल बजाता है, अंदर से रोहन आता है।
पापा, पापा, माँ पापा आए हैं।
रोहन को देखकर माँ बेटा हैरान हो जाते हैं। अंदर से कामया आती है। पति और सास को दरवाजे में देखकर सास के पैर छूती है। आप लोग
तुझसे मिलने नहीं आए? सुना है कोई काबिल डॉक्टर रहती है यहाँ।
अंदर से कामया की बहन निकलती है।
जी हाँ, मैं हूँ वो काबिल डॉक्टर।
तो मुझे देख और जल्दी से बता क्या बीमारी है, बदले में जो फीस होगी दे दूंगी, समझी?
मैं पैसे के लिए नहीं, लेकिन डॉक्टर की जिम्मेदारी के लिए आपका इलाज करूंगी।
कामया के पति और माँ को शर्म महसूस होती है।
कामया, मुझे माफ कर दो, तुमने मुझसे दूर रहकर भी बच्चे को अच्छे से पाला। तुम जब तक मेरे साथ रही मैं तुम्हारी कदर नहीं समझ पाया। मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। माँ की तबीयत ठीक नहीं है, तुम घर वापस चलो। माँ को अब मैं अकेले नहीं छोड़ सकता।
कामया पति की ओर देखती है। माँ के लिए अब भी, आज भी आपको मेरी जरूरत नहीं है।
चुप कर, समझे?
चिल्लाओ मत। मैं ऐसे लालची और मतलबी लोगों के साथ नहीं रह सकती और ना ही मेरा बेटा रहेगा। तुम तो दूसरी शादी के लिए भी तैयार हो गए हो ना? मैं नहीं आऊंगी, कभी नहीं। और वैसे भी जब तक तुम्हारे साथ रही तुम्हारी आदत ही तुमने नहीं होने दी। अब मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। तुम्हें भी जरूरत नहीं है। माँ के लिए कोई नौकरानी रख लो या फिर शादी तो कर ही रहे हो। तुम्हारी माँ को जब भी इलाज की जरूरत हो आ जाना, दरवाजा वहां है।
बेटी की शादी। रीना अपने पति विनोद और सास गीता के साथ रहा करती थी। रीना और विनोद की एक छोटी सी बेटी थी जिसका नाम था नूपुर। घर में सभी लोग नूपुर से बहुत प्यार करते थे। देखते ही देखते समय बीतता जाता है और नूपुर बड़ी हो जाती है। ऐसे ही एक दिन नूपुर कॉलेज से घर आती है, जहां वो अपनी माँ रीना को अपनी दादी से बात करते हुए सुनती है। माँ जी, अपनी नूपुर अब बड़ी हो गई है। मुझे लगता है अब नूपुर के लिए लड़का देखना चाहिए।
बहू, तू बिल्कुल सही बोल रही है। अगर सही उम्र पर लड़की की शादी हो जाए तो अच्छा ही होता है। कल अपनी नुपुर का बर्थडे है, पहले उसकी तैयारी कर देते हैं। क्या पता अगले साल अपनी नुपुर का जन्मदिन शायद उसके ससुराल में बने।
अपनी माँ और दादी की बातें सुनकर नूपुर सीधा अपने रूम में चली जाती है। अगले दिन नूपुर के जन्मदिन की सारी तैयारियां हो जाती है, पर नूपुर अपने कमरे से बाहर ही नहीं आती। जिसके बाद विनोद नूपुर के पास जाता है और कहता है,
क्या हुआ नूपुर बेटा, आज तेरा जन्मदिन है, सब बाहर तेरा केक काटने का इंतजार कर रहे हैं बेटा, और तू है कि यहाँ बैठी है।
पापा, मुझे अपना जन्मदिन नहीं मनाना, मुझे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दीजिए।
अरे पर क्यों, हमसे कुछ गलती हो गई है क्या बेटा?
नहीं पापा, किसी से कोई गलती नहीं हुई, बस मुझे अकेला छोड़ दीजिए।
इतना बोलते ही नूपुर की आंखों में आंसू आ जाते हैं। अपनी बेटी को रोता देख विनोद भी रो पड़ता है। पापा की आंखों में आंसू देखकर नूपुर कहती है,
पापा आप क्यों रो रहे हैं? आपको पता है ना मैं आपको रोता हुआ नहीं देख सकती।
बेटा, जब तू मेरी आंखों में आंसू नहीं देख सकती तो तूने कैसे सोच लिया कि मैं तेरी आंखों में आंसू देख सकता हूँ? तू तो अपने दिल की सारी बात मुझसे करती है, फिर आज क्यों तू अपने दिल की बात नहीं बता रही?
पापा की बात सुनकर नूपुर कहती है, पापा मुझे अभी आगे पढ़ना है, नौकरी करनी है, मुझे शादी नहीं करनी, इसलिए मैं उदास हूँ और इसलिए मैं अपना जन्मदिन भी नहीं मनाना चाहती।
बस इतनी सी बात, एक बार बोल कर तो देखती बेटा। अब तो तेरी शादी तब होगी जब तू जॉब करने लगेगी।
अब क्या था, नूपुर जो चाहती थी वो उसे मिल गया था। खुशी खुशी नूपुर बाहर आती है, अपना केक काटती है, जिसके बाद सभी लोग हर साल की तरह उसका जन्मदिन बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। अब नूपुर अपनी पढ़ाई पर ध्यान देती है। बहुत जल्द उसकी पढ़ाई पूरी हो जाती है और नूपुर एक टीचर बन जाती है। अब तो वो शादी के लिए भी तैयार हो जाती है, जिसके बाद विनोद एक अच्छे घर में रिश्ता देखकर उसकी शादी करवा देता है। शादी होने के बाद नूपुर की विदाई हो रही होती है, तभी नूपुर अपने पापा से कहती है, पापा आप मुझे खुद से दूर मत भेजिए ना, मैं आपके बिना कैसे रहूंगी, और आप भी मुझसे कितना प्यार करते हैं, मैं तो आपकी लाडली बेटी हूँ।
क्या करूँ बेटा, मजबूर हूँ मैं। मुझे तेरी शादी करके तेरा घर भी तो बसाना है, इसीलिए तुझे मैं खुद से दूर कर रहा हूँ।
पापा ये विदाई क्यों होती है?
बेटा ये तो दुनिया की रीत है, हर बेटी को अपने माँ बाप से एक ना एक दिन जुदा होना ही पड़ता है। देख तो अब ज़्यादा रो मत, वरना तेरा मेकअप खराब हो जाएगा। बड़ी मुश्किलों से तेरे पसंद की पार्लर वाली ढूंढी थी तेरी माँ ने।
<laughs> होता है मेकअप खराब तो हो जाने दो। बेटा तुझे अपने ससुराल में जाकर अपने ससुराल वालों का खूब ख्याल रखना है।
दामाद जी अब आप मेरी बेटी को ले जाइए, और हाँ मेरी नूपुर का अच्छे से ख्याल रखना। मैं अपनी नूपुर से बहुत प्यार करता हूँ, मैं इसके बिना जी नहीं सकता। मैंने हमेशा इसको खुश रखा है, इसे हमेशा खुश रखिएगा, इसकी आंखों में कभी भी आंसू मत आने देना।
विदाई की तैयारियां होने लगती है। नूपुर विदाई के लिए अपने घर से बाहर आती है, तभी वहां पर लड़के का दोस्त और उसका चचेरा भाई खड़े बातें कर रहे होते हैं।
अब बस ये जल्दी विदाई करवाए, बहुत भूख लग रही है। एक तो शादी का खाना बिल्कुल भी स्वाद नहीं था, इसलिए हमने तो खाना भी नहीं खाया। दोस्त तो बिल्कुल सही बोल रहा है, और अरेंजमेंट भी कुछ खास नहीं थी, एकदम सिंपल और सीधी सादी सी। वैसे भूख तो मुझे भी बहुत लग रही है। एक काम करते हैं, विदाई होते ही रास्ते में कहीं किसी होटल या ढाबे में खाना खा लेंगे।
दूल्हे के दोस्त और उसके भाई की ये बातें सभी सुन लेते हैं, लेकिन उसके बाद भी नूपुर का पति कुछ नहीं बोलता। ये सब देखकर नूपुर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि सबके सामने उसके पति के भाई और दोस्त उसके पापा की और शादी में की गई तैयारियों की बेइज्जती कर रहे हैं और उसका पति ये सब कुछ चुपचाप सुन रहा है। नूपुर को गुस्सा आ जाता है। बस फिर क्या था, पापा मुझे कहीं नहीं जाना।
कहीं नहीं जाना, इसका क्या मतलब है? नूपुर बेटा ऐसा नहीं बोलते, अब तुम्हारी शादी हो चुकी है, अब तुम्हारा ससुराल ही तुम्हारा असली घर है।
नहीं पापा मुझे नहीं जाना।
और तुम लोग, तुम्हें मेरे पापा की मेहनत पर उंगली उठाने का हक किसने दिया? तुम्हें पता है, रात रात भर जगकर एक एक पैसे जोड़कर अपनी इच्छाओं को मारकर मेरे पापा ने अपनी सारी जमा पूंजी इस शादी और उसमें बनाए गए खाने पर लगाई है। हर कोशिश की जिससे किसी को शिकायत का मौका ना मिले। अपनी जिंदगी भर की कमाई शादी में सारी खर्च कर दी। तुम्हें पता भी है कितने दूर दूर से हलवाई मंगवाए थे सिर्फ एक दिन के खाने के लिए, और तुम कह रहे हो कि तुम्हें खाना पसंद नहीं आया। बस मैं अपने सामने अपने पापा की एक भी बुराई नहीं सह सकती, इसलिए आज ये विदाई नहीं होगी। तभी वहां नूपुर की सास आ जाती है और जब उसको सारी बात पता चलती है तो वो नूपुर से कहती है,
बहू, मुझे तुझ पर गर्व है कि मुझे तुझ जैसी बहू मिली। मेरे लिए मेरी बहू मेरी बेटी समान है। वैसे भी मैं यहाँ से बहू नहीं बेटी लेकर जा रही हूँ, और मेरे परिवार वालों से जो गलती हुई है इसके लिए तुझसे माफी मांगती हूँ। इन्हें माफ कर दे बेटा।
हमें माफ कर दीजिए भाभी, हमने जाने अनजाने में आपके दिल को ठेस पहुंचाई, बिना ये सोचे समझे कि एक बेटी का बाप किस तरह से अपनी बेटी की शादी करता है। हमने शादी में किए गए सभी अरेंजमेंट में नुक्स निकालना शुरू कर दिया। हमें माफ कर दीजिए भाभी।
नूपुर की ससुराल वाले दिल से नूपुर और उसके घर वालों की माफी मांगते हैं। बेटी, अब तो इन्हें अपनी गलती का एहसास भी हो गया है, अब तो विदाई के लिए राजी हो जा। इसके बाद नूपुर अपने ससुराल के लिए निकल जाती है। अब नूपुर भी अपने ससुराल में खुशी-खुशी रहने लगती है और उसके ससुराल वाले भी उसे बेटी की तरह प्यार करते हैं।